नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर उत्कर्ष त्रिवेदी, होमियोपैथी चिकित्सक, आप सभी का अपने फेसबुक पेज dr.Trivedi's Homeopathy में हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, अभी बारिश का मौसम है और जो बारिश होती है उसमें कहीं ना कहीं जो पानी रहता है वो रुकता है और वो पानी रुकने के कारण डेंगू जैसी बीमारी का प्रकोप बढ़ता है। डेंगू जो होता है वो एक प्रकार का बुखार है जिसमें शरीर में अत्यधिक दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, हाथ पैर में दर्द रहता है, जिसको अपन एक आम भाषा में हड्डी तोड़ बुखार कहते हैं। और ये जो बुखार रहता है ये मच्छर के काटने से होता है। और जो डेंगू के मच्छर होते हैं वो एक बात आप ध्यान रखिएगा कि वो सिर्फ साफ पानी में पनपते हैं। जैसे आपने गर्मी के बाद जो आपने कूलर्स का पानी जो आपका भरा है, या जो पानी आपका बारिश होती है वो पानी ठहर जाता है, या हम कभी जो आंगन धोते हैं या पोर्स धोते हैं वो पानी ठहर जाता है, तो उन ठहराव वाले पानी में जो डेंगू के मच्छर होते हैं वो पनपते हैं। और डेंगू के मच्छरों की एक खास बात यह है ये 100 गज तक उड़ सकते हैं और ये शरीर के ऊपरी हिस्सों में ज़्यादा काटते हैं। और जो डेंगू के मच्छर होते हैं ये दिन में काटते हैं, ना कि रात में। तो आप सभी को कभी भी अगर, अ, बुखार होता है और शुरुआती सिम्टम्स में शरीर में अत्यधिक दर्द हो या आँख लाल दिखे या शरीर अत्यधिक गर्म हो रहा हो, तो आप तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह करें। किसी भी तरह की लापरवाही ना बरतें, क्योंकि डेंगू में जब डेंगू का बुखार होता है तो प्लेटलेट्स जो हमारे शरीर में रहते हैं ये बहुत जल्दी गिरते हैं और प्लेटलेट, अ, गिरने होने से हमारे शरीर की जो रहती है वो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो रहती है, जो बीमारी से लड़ सके, वो ख़त्म हो जाती है, जिससे ये जानलेवा भी हो सकती है। होमियोपैथी में डेंगू की, अ, सिम्टम्स के हिसाब से काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक प्रिकॉशन के तौर पे आप, अ, जैसे यूपेटोरियम 200 दवाई है, अ, बेलाडोना 200 दवाई है, ये इमरजेंसी कंडीशन में आप अपने नज़दीकी होम्यो चिकित्सक से सलाह करके आप इसको ले सकते हैं। और मेरा आपसे यही निवेदन है कि डेंगू से बचाव का सबसे अच्छा उपाय है कि आप इस मौसम में फुल आस्तीन के कपड़े पहने, जो छोटे बच्चे हैं उनको भी फुल पैंट पहनाएं, फुल शर्ट पहनाएं, क्योंकि किसी भी चीज़ का जो प्रिकॉशन है वो बीमारी से बचने का सबसे अच्छा रास्ता होता है। आप मच्छरदानी का उपयोग कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार के, अ, जो भी उपयोग के संसाधन हैं, और सबसे बड़ी बात है साफ सफाई। अगर आप साफ सफाई रखेंगे तो आपको डेंगू नहीं होगा। धन्यवाद।